Live Khabar में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ शैल शुक्ला। दिल्ली में चुनाव नजदीक है, ऐसे में हर पार्टी पूर्वांचल के वोटरों को लुभाने में लगी हुई है। दिल्ली में पूर्वांचल के वोटर्स की एक बहुत बड़ी संख्या मानी जाती है और उनका दबदबा भी काफी है। पूर्वांचल जिस पार्टी के साथ खड़े हो जाएं, ऐसा माना जाता है कि वो पार्टी कुछ भी कर सकती है। इस मौके पर संजय सिंह ने सैकड़ों की संख्या में पूर्वांचल वासियों को आम आदमी पार्टी में शामिल करवाया। ज्वाइन करवाने वाले नेताओं में जनता दल यूनाइटेड के प्रधान महासचिव नरेंद्र सिंह और उनके कार्यकर्ता मौजूद थे। हालांकि जनता दल यूनाइटेड का दिल्ली में बहुत बड़ा अस्तित्व तो नहीं है, फिर भी पूर्वांचल वोटर्स उनका फायदा आम आदमी पार्टी को मिल सकता है। इस मौके पर नरेंद्र सिंह ने आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल की उपलब्धियों का बखान करते हुए कहा कि पार्टी ने हमेशा से ही बिहार और पूर्वांचल वासियों के लोगों के हितों के लिए काम किया है। छठ पूजा से लेकर स्वास्थ्य और सभी बुनियादी सुविधाएं उन्हें दी गई हैं। ऐसे में आने वाले चुनाव में ये लोग आम आदमी पार्टी का साथ देंगे। इस मौके पर संजय सिंह ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पर निशाना साधा उन्होंने और साथ ही कहा कि दोनों ही पार्टियां पूर्वांचल वासियों के खिलाफ काम कर रही हैं। ऐसे में सिर्फ आम आदमी पार्टी ही उनका बेहतर सहारा है। आपको बता दें कि दिल्ली में अगले साल चुनाव होने हैं और इसी के चलते तमाम पार्टियां दिल्ली वासियों को अपने अपने तरीके से लुभाने की कोशिश कर रही हैं। फिलहाल ये देखना होगा आने वाले चुनावों में कि आखिरकार दिल्ली की जनता किसके सर पर ताज पहनाती है। तो ये थी दिल्ली से हमारे संवाददाता अजीत कुमार की रिपोर्ट। इसी के साथ देश, दुनिया और सियासत से जुड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए आप बने रहिए लाइव खबर के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।